मा की ममता आम के पेर पर एक सुरीली नाम की चरिया रहती थी। उसने खूब सुंदर घोसला बनाया हुआ था। जिसमें उसके छोटे-छोटे बच्चे साथ में रहते थे। वो बच्चे अभी उड़ना नहीं जानते थे। इसलिए सुरीली उन सभी को खाना लाकर खिलाती एक दिन जब बरसात तेज हो रही थी। तभी सुरीली के बच्चों को जोर से भूख लगने लगी। बच्चे खूब जोर से रोने लगे। इतना जोर की देखते-देखते सभी बच्चे रो रहे थे। सुरीली से अपने बच्चों के रोना अच्छा नहीं लग रहा वो उन्हें चुप करा रही थी। किन्तु बच्चे भूख से तडप रहे थे इसलिए वो चुप नहीं हो रहे थे। सुरीली सोच में पड़ गई। इतनी तेज बारिश में खाना कहां से लाऊंगी। मगर खाना नहीं लाया तो बच्चों का भूख कैसे शान्थ होगा। काफी देर सोचने के बाद सुरीली ने एक लंबी उडान भरी और पंदित जी के घर पहुँच गई। पंदित जी ने प्रसाद में मिले। चावल दाल और फलों को आंगन में रखा हुआ था। चरिया ने देखा और बच्चों के लिए अपने मुह में धेर सारा चावल रख लिया। और जटपट वहां से उड़ गई। घोसले में पहुँच कर चरिया ने सभी बच्चों को चावल का दाना खिलाया। बच्चों का पे गया। वो सब छुप हो गए और आपस में खेलने लगे। मोरल, संसार में मा की ममता का कोई जोड नहीं है अपनी जान विपत्ती में डाल कर भी अपने बच्चों के हित्मे कार्य करती है।